Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ratlami sev की रेसिपी। आप देख सकते हैं मैंने इसको झरने से बनाया है और ये सबके घर में अवेलेबल होते हैं। ये बिल्कुल मार्केट जैसा बन के तैयार हुआ है। आप इसको एक बार ज़रूर से ट्राई kijiye. तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। ratlami sev बनाने के लिए मैं ले रही हूँ ढाई कप बेसन और ये ग्राम्स में 250 ग्राम्स है। सारे बेसन को मैं छान के ले रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने बेसन को अच्छी तरह छान लिया है। अब मैं मार्केट जैसा टेस्ट लाने के लिए इसमें डालूँगी कुछ मसाले। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। सेव को नरम और खस्तेदार बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे। मैं इसमें डाल रही हूँ तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल। मैं ढाई सौ ग्राम का बना रही हूँ। अगर आप इससे ज़्यादा का बना रहे हैं तो इस सारी चीज़ों की क्वांटिटी को बढ़ा लीजिए। बेसन जितना ले रहे हैं ना उस हिसाब से मसालों की क्वांटिटी बढ़ा लीजिए। इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून अजवाइन। जैसा हलवाई बनाते हैं ना ratlami sev, वैसा टेस्ट लाने के लिए आप चाहें तो इसमें एक से दो लौंग को महीन कूट के डाल लीजिए, पर मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे लौंग का टेस्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं है। लौंग पाउडर ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको डालें या फिर ना डालें। मसाले और तेल इसमें ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह हाथों से मसल मसल के मिला लीजिए। फिर इसके बाद इसको पानी से सान लीजिए। मैंने इसको सानने के लिए एक कप पानी लिया था। ढाई कप बेसन को सानने के लिए एक कप पानी, और इसमें से भी वन टेबल स्पून के करीब बच गया। आप देख सकते हैं मैंने इसको ना तो हार्ड साना है और ना ही ज़्यादा ढीला। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो फिर अब इसको छानना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। अब थोड़े से बेसन से तेल का टेम्परेचर चेक कर लेंगे। तेल एकदम से हाई गर्म नहीं चाहिए। तो ये देखिए बेसन धीरे धीरे ऊपर आ रहा है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। इतना ही गर्म तेल हमें चाहिए। तेल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए कि किसी भी चीज़ को हम फ्राई करें और वो ऊपर ऊपर से जल जाए और अंदर से कच्ची रहे। तो उससे थोड़ा कम ही गर्म तेल रहने दें। आप देख सकते हैं मैंने हाथों को पानी से गीला कर लिया है और थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे बेसन का। और ये देखिए करची झरना जो भी आप कह सकते हैं, इससे मैं सेव बनाने वाली हूँ। हाथ के ये वाले पार्ट से मिक्सचर को झरने पर मसलते हुए सेव बना लेंगे। आप देख सकते हैं सेव कितनी अच्छी बन रही है। और ये झरना तो हर किसी के घर में अवेलेबल होते हैं। इस झरने से इतना अच्छा सेव बन रहा है, आप देख सकते हैं जैसे मार्केट में मिलता है ना ratlami sev, बिल्कुल वैसा ही।
और इसका टेस्ट भी एकदम सुपर है। अगर आप हलवाइयों वाली झारा ख़रीदने की सोच रहे हैं तो ये वाली वीडियो देख के आप झारा ख़रीदना भूल जाएंगे, क्योंकि ये घर में ही अवेलेबल झरनों से बहुत ही आसानी से आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो ये देखिए, एक बार में जितना सेव तेल में एडजस्ट हो सके उतना सेव को आप झरने में से निकाल लीजिए और इसको फ्राई करने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता। और हाँ, इसको फ्राई करने के लिए तेल गर्म होने के बाद आंच को लो कर दीजिए और इसको लो पे ही फ्राई कीजिए। इससे आपका सेव थोड़ा थोड़ा नरम और खस्तेदार बनेगा, बिल्कुल मार्केट जैसा। और ये हल्की हल्की नरम और खस्तेदार रहेगी, बिल्कुल मार्केट जैसी, क्योंकि मैं खास्ते के लिए इसमें रिफाइंड ऑयल डाली थी। तो ये देखिए, ये फ्राई हो चुकी है और इसको हम निकालेंगे टिश्यू पेपर पे। इसी तरह हम बाकी के सेव भी तैयार कर लेंगे। एक बार और मैं इसको बनाकर आपको दिखाती हूँ। और हाँ, दोबारा झरने को इस्तेमाल करने के लिए झरने के होल में जो बेसन चला जाता है ना, उसको हाथों या फिर टिश्यू पेपर से रिमूव कर लीजिए। उसके बाद दोबारा से सेव बनाना स्टार्ट कीजिए। हाथ का जो थंब के नीचे वाला हिस्सा होता है ना, उससे मसल के हम सेव बनाएंगे। और हाँ, हलवाई का जो सेव बनाने वाला झारा होता है ना, उसको कढ़ाई में फंसा के सेव बनाते हैं, ऐसे तेल पड़ने का डर नहीं होता है। बट हाँ, इस वाले झरने से अगर आप सेव बना रहे हैं तो थोड़ा ध्यान से बनाइए, तेल के छींटे पड़ सकते हैं, बट मुझे एक बार भी नहीं पड़ा क्योंकि मैं ध्यान से बना रही हूँ। इसके अलावा आप इसको कद्दूकस यानी ग्रेटर से भी बना सकते हैं, या फिर एक और जो प्लेट आती है ना गहरी वाली जिसमें होल रहता है, उससे भी आप इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये भी फ्राई हो चुकी है और ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप चाहें तो इसको एयर टाइट कंटेनर में भर के महीने तक स्टोर कर सकते हैं। इसको बनाने में ज़रा भी मेहनत नहीं लगती, आप इसको किसी भी टाइम बना सकते हैं। मुझे इसको बनाने में बेसन सानने से लेकर फ्राई करने तक पंद्रह मिनट लग गए हैं। अगर आप ज़्यादा का बना रहे हैं तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग सकता है इसको फ्राई करने में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप ऐसी ही आसान रेसिपी चाहते हैं और अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसको subscribe kijiye और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी ऑल पे क्लिक कर लीजिए। इससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी आपको सबसे पहले वो वीडियो देखने को मिलेगी। ये देखिए, ढाई सौ ग्राम बेसन से इतने सारे सेव तैयार हुए हैं। तो ये देखिए, लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा। आप इसको बहुत ही आसानी से घर में बना सकते हैं। ओके, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.